गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Wisdom Education पे। आज 14 जून 2020 है, संडे का दिन है और संडे का दिन हमारा डेडिकेटेड होता है नए लोगों के लिए। तो आज बेसिकली हम डिस्कस करेंगे कि दैनिक जागरण को किस तरह से पढ़ा जाए यूपीएससी और STATE PCS point of view से, राइट। तो यूपीएससी में किस तरह से आपका सहयोगी हो सकता है दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण, BPSC में किस तरह से आपका सहयोगी हो सकता है, या वन डे एग्जाम में किस तरह से आपका सहयोगी हो सकता है दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण, उस पर हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। और कई सारे यूपीएससी के जो टॉपर हैं, राइट, कई सारे यूपीएससी के टॉपर हैं, उन्होंने दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को पढ़ के यूपीएससी एग्जाम निकाला है, आईएएस बने हैं। तो इसलिए दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण हमारे लिए सफिशिएंट होता है कि किस तरह से इसको पढ़ के आप यूपीएससी क्वालिफाई कर सकते हैं। दूसरी और इम्पोर्टेंट बात कि यूपीएससी के प्रीवियस ईयर का पेपर हमने सॉल्व किया है। अगर आप यूपीएससी 2020 दे रहे हो तो आपके लिए यूपीएससी का प्रीवियस ईयर पेपर इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, हमारे प्लेलिस्ट में आप यूपीएससी के प्रीवियस ईयर का पेपर जाकर के देख सकते हो। या आप BPSC की तैयारी कर रहे हो तो BPSC के प्रीवियस ईयर का पेपर भी हमने सॉल्व किया है, उसको जाकर भी आप प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। यदि आपको इसका पीडीएफ चाहिए, मान लो दैनिक जागरण का पीडीएफ चाहिए या यूपीएससी के पेपर का पीडीएफ चाहिए या अन्य कोई पीडीएफ चाहिए, इनफैक्ट जैसे हम लोग दैनिक जागरण का यहाँ एनालिसिस करते हैं, लेकिन बहुत सारे न्यूज जनसत्ता का भी इंपॉर्टेंट होता है, बहुत सारे आर्टिकल होते हैं पायनियर का भी इंपॉर्टेंट होता है, ट्रिब्यून का भी इंपॉर्टेंट होता है। तो वो सारा का सारा पीडीएफ हम आपको प्रोवाइड करते हैं टेलीग्राम चैनल पे, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप हमारे टेलीग्राम चैनल Wisdom Education को जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, link will be in description, right. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले आज का क्वेश्चन देखो। वीडियो अगर आपने देखना शुरू किया है तो इसको पॉज करके, वीडियो को पॉज करके इसका जवाब हमें कमेंट सेक्शन में दे दो। कल हमने इस पर डिटेल से डिस्कस किया था, कल का वीडियो अगर आपने ध्यान से सुना होगा तो ये आप आसानी से सॉल्व कर लोगे। भारत और अमेरिका ने किस समझौता पे साइन नहीं किया? हमने आपको कल बताया था कि अमेरिका अपने सहयोगी के साथ चार महत्वपूर्ण समझौता को साइन करता है और ये चारों ही महत्वपूर्ण समझौता है। इस चार महत्वपूर्ण समझौते में तीन ने भारत, तीन को भारत ने साइन कर लिया, राइट, और एक को इंडिया ने अभी तक साइन नहीं किया। तो आपको बताना है कि वो कौन सा एग्रीमेंट है जो इंडिया ने अभी तक साइन नहीं किया है। ऑप्शन ए है कॉमकासा, बी है लेमोआ, सी है बेका और डी है G S O M I A. तो आपको इसका जवाब हमें पॉज करके सबसे पहले कमेंट सेक्शन में दे देना है। वीडियो के लास्ट होते ही इसका डिस्कस हम कर लेंगे।
देखो फर्स्ट पेज पे जो न्यूज़ डिस्कस करना है वो यह करना है। इशू पहले सुन लो कि इशू क्या है। इशू यह है कि नेपाली सांसद ने एक मैप पारित कर दिया है, मैप पास कर दिया है, और वो मैप में जो है जो तीन जगह है, लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा को नेपाल में दिखाया गया, राइट। नेपाली सांसद ने एक मैप पारित कर दिया है, नेपाल का मैप, जिसमें लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा को दिखाया गया है नेपाल में। भारत ने स्पष्ट तौर पे इसे अस्वीकार किया, भारत ने इसका विरोध किया। अब देखो इसके बेसिक्स में थोड़ा सा चलते हैं। यहाँ पे देखो एक संधि के जिक्र है, 1860 में सुगौली की संधि है। 1816 ईस्वी में जिस समय में अंग्रेज भारत पे शासन करते थे, उस समय में गोरखा और भारत सरकार, तत्कालिक भारत सरकार यानी अंग्रेज के बीच में एक संधि हुआ था, सुगौली की संधि। वनडे एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछा। इस सुगौली संधि में एक नदी की जिक्र आता है, उस नदी का नाम है महाकाली नदी या काली नदी भी इसे कहा जाता है। तो जैसे ये नदी है, मान लो ये नदी है, इस नदी के जो पश्चिमी साइड है उसको कहा गया कि ये इंडिया का पार्ट होगा, और इस नदी के जो पूर्वी साइड है उसे कहा गया कि ये पार्ट होगा नेपाल का। क्लियर है यहाँ तक? इस नदी के पश्चिमी साइड इंडिया का पार्ट होगा और इसके पूर्वी साइड जो है वो पार्ट होगा नेपाल का। इतना तक क्लियर है। उसके बाद इशू कहाँ से उठ रहा है? इशू यहाँ से उठ रहा है कि नाइन एटीन हंड्रेड सिक्सटी के समय में हमारे पास वो साधन नहीं थे कि नदी का एग्जैक्ट सोर्स हम पता कर सकें। हमने इस पे ध्यान नहीं दिया आज़ादी के बाद भी, लेकिन जब उन्नीस सौ बासठ की जब लड़ाई हुई थी चीन के साथ, तो उसके बाद हमने यहाँ पे ध्यान देना शुरू किया, खास करके लिपुलेख दर्रा के आसपास का क्षेत्र। तो उसके बाद एग्जैक्टली हमने सोर्स पता किया कि नदी का सोर्स कहाँ है। नदी का सोर्स मतलब वो ग्लेशियर, वो ग्लेशियर जहाँ से नदी में पानी पिघल के जाता है। नदी का सोर्स मतलब क्या हुआ कि वो ग्लेशियर जहाँ से पानी पिघल के नदी में जाता है, उस ग्लेशियर को नदी का एग्जैक्ट सोर्स कहा गया। तो सुगौली के संधि के अनुसार नदी का जो है पश्चिमी क्षेत्र जो है वो होगा आपको इंडिया में, पूर्वी क्षेत्र होगा वो नेपाल में होगा। तो भारत सरकार अभी के समय में यह कर रही है कि जो नदी का एग्जैक्ट सोर्स है वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट कीजिए, यानी वो ग्लेशियर से डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट कीजिए। ग्लेशियर जो होगा वहाँ से पूर्वी पार्ट जो होगा वो होगा आपको नेपाल में, वहाँ से पश्चिमी पार्ट होगा वो होगा आपको <clears throat> इंडिया में, राइट। क्लियर है।
लेकिन नेपाल सरकार का कहना है कि नदी का एग्जैक्ट सोर्स नहीं, यानी ग्लेशियर का एग्जैक्ट सोर्स नहीं, नदी जहाँ से बहना शुरू करती है वहाँ से इसको कंपेयर कीजिए। तो बेसिक इशू यहाँ पे उठ रहा है, अगर हम नदी के एग्जैक्ट सोर्स यानी उस ग्लेशियर से हम मूल्यांकन करना शुरू करें, देन अभी भी हम पूरी हद तक सही हैं और ये हमारा ही क्षेत्र है। लिम्पियाथुरा, लिम्पियाथुरा, काला पानी और लिपुलेख इंडिया का क्षेत्र है, बिल्कुल हमारा क्षेत्र है। हमारा मिलिट्री बेस भी यहाँ पे है। उन्नीस सौ बासठ के बाद हमने यहाँ पे मिलिट्री बेस बनाया था। क्लियर है यहाँ तक? अब देखो इस क्वेश्चन से यूपीएससी के लिए आपके लिए कैसे इंपॉर्टेंट होगा, मेंस के लिए खास करके। तो भारत और नेपाल संबंध के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए कि भारत और नेपाल के बीच में क्या-क्या संबंध है। तो थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे आज भारत और नेपाल संबंधों को लेकर के। देखो भारत और नेपाल के बीच में एक सकारात्मक संदर्भ क्या-क्या है, सकारात्मक पॉइंट क्या-क्या है कि भारत और नेपाल महत्वपूर्ण पड़ोसी देश हैं। भौगोलिक दृष्टि से, ऐतिहासिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से हर तरह से नेपाल इंडिया के लिए महत्वपूर्ण है, राइट। उसके साथ ही साथ जो है सांस्कृतिक संबंध या धार्मिक संबंध भी हमारा नेपाल के साथ है। कैसे कि बुद्ध भगवान का जन्म जो है कपिल वस्तु लुम्बिनी नामक स्थल पे हुआ था, जो वर्तमान में नेपाल में है, राइट। भगवान बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थल पे हुआ था, जो, जो आता है कहाँ पे, वो आता है नेपाल के अंतर्गत आता है। और इसका विनिर्माण जो है, इनकी मृत्यु जो है कुशीनगर में हुई थी बुद्ध भगवान की, जो इंडिया में आता है। उन्हें ज्ञान की प्राप्ति गया में हुई थी, जो इंडिया में आता है। तो इस तरह से हमारा धार्मिक संबंध भी है, हमारी धार्मिक मान्यताएं भी नेपाल के साथ जुड़ी हुई है। 1950 में, 1950 में भारत और नेपाल ने मित्रता संधि जो है शुरू की, मित्रता संधि पे साइन किया और इसके कारण हमारे और नेपाल की खुली हुई बाउंड्री है, ओपन बाउंड्री है इंडिया और नेपाल के लिए। यानी अगर आपको नेपाल जाना है तो आपको पासपोर्ट की आवश्यकता नहीं होगी। इसी तरह से अगर नेपाली लोगों को इंडिया आना है तो उसे भी पासपोर्ट की आवश्यकता नहीं होगी। बहुत सारे जॉब में भी, गवर्नमेंट सर्विस में भी नेपाल के लोग इंडिया में जॉब करते हैं, राइट। एक और महत्वपूर्ण फैक्ट है कि नेपाल एक लैंडलॉक कंट्री है। नेपाल एक लैंडलॉक कंट्री है, यानी नेपाल चारों तरफ जो है किसी अन्य देश से घिरा हुआ, तीन तरफ इंडिया से घिरा हुआ है और एक तरफ जो है वो घिरा हुआ है आपको हिमाचल, हिमाल, हिमालय से। तो ऐसे कंडीशन में उन्हें अगर विश्व व्यापार की आवश्यकता होगी, मान लो अगर नेपाल कोई सामान बनाता है और चाहता है कि वर्ल्ड मार्केट को इसको डिस्ट्रीब्यूट करें, वर्ल्ड मार्केट तक इसे पहुंचाए, तो ऐसी कंडीशन में उसे भारत की आवश्यकता होगी। और भारत का कोलकाता एयरपोर्ट जो है इसके लिए भारत सरकार ने उसे दिया हुआ है कि आप जो भी सामान चाहें कोलकाता एयरपोर्ट के माध्यम से आप विश्व के बाजार तक अपना सामान पहुंचा सकते हैं या विश्व के देशों से अपने यहाँ सामान मंगवा सकते हैं। क्लियर है? इसी के साथ जो है सेना का नेपाल की सेना का प्रशिक्षण का काम, आधुनिकीकरण का काम, सारा ही काम की जिम्मेदारी भारत ने लिया है। भारत नेपाली सेना को प्रशिक्षण देती है, आधुनिकीकरण करने का भी काम करती है। क्लियर है? तो ये सारे के सारे पॉजिटिव पॉइंट हैं। नेगेटिव पॉइंट क्या है? नेगेटिव पॉइंट याद रखना, पहला तो नेगेटिव पॉइंट ये है कि belt and road initiative B R I, चीन की इस महत्वाकांक्षी परियोजना का भारत सरकार ने विरोध किया था। भारत सरकार के विरोध का कुछ और परिप्रेक्ष्य था, लेकिन भारत के विरोध करने के बावजूद नेपाल जो है इसमें शामिल हुआ। भारत के विरोध करने के बावजूद नेपाल इसमें शामिल हुआ, राइट। तो ये जो है एक नकारात्मक संदर्भ है भारत और नेपाल के संबंधों को लेकर के। दूसरा है कि नेपाल के स्कूल में चीनी भाषा मंदारिन को पढ़ाना अनिवार्य कर दिया है और चीन की जो भाषा मंदारिन वो नेपाल के स्कूल में पढ़ाया जाता है। और इसको खर्चा जो है, इसका जो खर्च होता है, टीचर का जो खर्च होता है वो आपको वहन करती है चीन की सरकार, राइट। तो ये भी शो करता है कि किस तरह से नेपाल में चीन का प्रभुत्व बढ़ रहा है, जो निश्चित तौर पे भारत के लिए खतरे की घंटी है। उसके बाद 15 में 2015 में मधेसी मधेसी समुदाय का एक विद्रोह हुआ था और काफ़ी फेमस विद्रोह था, काफ़ी दिन तक ये विद्रोह चला था। नेपाल का आरोप था कि ये विद्रोह को भारत सरकार भड़का रही है, भारत सरकार इसको जो है सह दे रही है, राइट। तो इसको भड़काने का काम इंडिया गवर्नमेंट कर रही है। उस समय में नेपाल सरकार ने इंडिया पे आरोप लगाया था। और उसके बाद जो है ये काला पानी का क्षेत्र, लिम्पियाधुरा का क्षेत्र, ये जो क्षेत्र है इसको लेकर के भी भारत और नेपाल के बीच नकारात्मक संदर्भ दृष्टिगोचर होता है, यानी तनाव की स्थिति दृष्टिगोचर होती है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो आईआर का क्वेश्चन है, इंटरनेशनल रिलेशन का क्वेश्चन है, जीएस पेपर टू का ये क्वेश्चन है, और इसको इस तरह से आप पढ़ सकते हो यूपीएससी के लिए या स्टेट पीसीएस के लिए। कुछ पॉजिटिव संदर्भ आपको पता चल गया भारत और नेपाल के बीच में क्या है, कुछ निगेटिव संदर्भ भी आपको पता चल गया भारत और नेपाल के बीच में क्या है, और इसके आधार पे आप एक कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हो।
देखो नेशनल कैपिटल जो ये पेज होता है इस पर नॉर्मली दिल्ली का न्यूज़ होता है, दिल्ली सरकार का न्यूज़ होता है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नॉर्मली ये पेज नहीं होता हमारे लिए। पेज नंबर थ्री में ये आप एक बार पढ़ सकते हो, राइट। जानकारी के लिए ये पढ़ना है। फर्स्ट पेज पे जो हमने डिस्कस किया उसी का ये एक्सटेंशन है, एक बार इसको पढ़ सकते हो, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। देखो यहाँ पे ये न्यूज़ पहले आप देखो, ईएसआई घोटाले में न्यायिक हिरासत में भेजे गए आंध्र प्रदेश के पूर्व मंत्री। राजनीतिक से संबंधित न्यूज़ है। ईएसआई घोटाला हुआ था जिसको लेकर के आंध्र प्रदेश के पूर्व मंत्री जो है न्यायिक हिरासत में भेजे गए। इंपॉर्टेंट नहीं है न्यूज़, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन ये जो संगठन है ईएसआई, राइट, ये संगठन जो है ईएसआई कर्मचारी राज्य बीमा आयोग, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट संगठन है। यूपीएससी 2017 में इसे क्वेश्चन पूछा था Prelims में, और कई बार यूपीएससी ने Mains में भी क्वेश्चन पूछा। तो थोड़ा सा डिस्कशन हमें करते हैं ईएसआई को लेकर के, कर्मचारी राज्य बीमा को लेकर के हम डिस्कस करते हैं। पहली बात तो एक्ट याद रख लेना, कर्मचारी बीमा जो है किस एक्ट के तहत जो है रेगुलेट होता है, तो याद रखना कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम 1948, 1948 एक्ट के तहत ये रेगुलेट होता है। आई रिपीट, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस एक्ट 1948 के तहत ये रेगुलेट होता है। क्लियर है? इसके तहत सिकनेस हो या मैटरनिटी हो या रोजगार संबंधित दुर्घटना के कारण अस्थायी या अस्थायी शरीर निशक्तता हो, तो इसके कारण जो है अगर कोई दुर्घटना होती है, कोई मृत्यु हुआ या कोई इस तरह का कोई घटना हुआ, राइट, तो उसमें लोगों को जो है आ, किस तरह से लोगों को सहयोग किया जा सके, किस तरह से उसे बीमा दिया जा सके, उसका प्रावधान किया गया है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के तहत। क्लियर है? यानी अगर आपका सिकनेस हो, मैटरनिटी हो, दुर्घटना के कारण आपकी शरीर असक्षम हो गया हो या मृत्यु हो गया हो, तो ऐसी कंडीशन में इसको प्रोटेक्शन के लिए दिया गया है बीमा। क्लियर है? इसमें जो है एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रख लेना, इसमें एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर दोनों को दोनों कंट्रीब्यूट करते हैं। यानी अगर मान लो आप किसी इंडस्ट्रीज में काम करते हो तो वो इंडस्ट्रीज का मालिक जो होगा वो भी एक कंट्रीब्यूट करेगा और आपके वेतन से भी कुछ ना कुछ अंशदान कटेंगे, उसके बाद दोनों का कंट्रीब्यूशन के आधार पर जो है बीमा प्रोवाइड किया जाएगा। जहां जहां नियोक्ता, नियोक्ता मतलब होता है जो व्यक्ति आपको नियुक्त करता है, नियोक्ता मतलब होता है कंपनी का मालिक एक तरह से। तो नियोक्ता जो है 4.75% का अंशदान करता है, नियोक्ता 4.75% का अंशदान करता है, इतना परसेंट वो देता है, और आपकी सैलरी से 1.75% जो है ईएसआई में कटता है, राइट। तो ये दोनों मिल करके जो है आपको बीमा मिलता है, राइट। और अंशदान की यह दर जो है 1 जनवरी उन्नीस सौ संतानवे से लागू है। क्लियर है इतना? तो बेसिक कॉन्सेप्ट आप याद रख लेना। एक्ट कौन सा एक्ट है? नाइनटीन फोर्टी एक्ट, 1948 का एक्ट है। अंशदान जो है नियोक्ता करते हैं और कर्मचारी दोनों मिलकर करते हैं, और इंश्योरेंस किस आधार पे आपको दिया जाता है। देखो इस पेज पे भी नॉर्मली पेज नंबर फोर्थ पे भी हमारे पास इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं होता है, वहीं कोरोना को लेकर के प्रत्येक दिन कुछ ना कुछ आता है। पेज नंबर फिफ्थ पे भी हमारे पास कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। पेज नंबर सिक्स पे बस ये याद रखना कि I M A Indian military academy, I M A भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ पे है? तो उत्तराखंड के देहरादून में है। भारतीय सैन्य अकादमी उत्तराखंड के देहरादून में है, इंडियन मिलिट्री एकेडमी देहरादून में है। ये आप याद रख लेना, कई बार STATE PCS या वनडे एग्जाम में क्वेश्चन आया है, भारतीय सैन्य अकादमी कहाँ है? तो देहरादून में। ओके, नेपाल को लेकर के ये न्यूज़ है, हमने ऑलरेडी फर्स्ट पेज पे और इस न्यूज़ को कंबाइन करके हमने डिस्कस किया है, आप इसको एक बार पढ़ सकते हो। देखो ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, ये जो हमारे पास एडिटोरियल है, एडिटोरियल पेज पे नॉर्मली एक या दो एडिटोरियल, तीन एडिटोरियल रहते हैं टोटल। तो टोटल तीन एडिटोरियल में एक एडिटोरियल या दो एडिटोरियल प्रत्येक दिन इंपॉर्टेंट होता है। तो आज जो हमारे पास इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है वो यह है कि अवसर को भुनाने का सही तरीका, इसको लेकर के हमने डिस्कस करते हैं। और ख़ास करके जो एडिटोरियल आप पढ़ते हो तो उसके राइटर के बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। यह संजय गुप्ता है और इनका एडिटोरियल नॉर्मली अच्छा एडिटोरियल होता है, राइट। तो संजय गुप्ता के बारे में भी थोड़ा सा आपको जानकारी होना चाहिए कि एडिटोरियल आखिर लिख कौन रहा। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
देखो, भारत सरकार ने आत्मनिर्भर पैकेज की घोषणा की और आत्मनिर्भर पैकेज के लिए उन्होंने पांच आधार स्तंभ की चर्चा की थी। प्राइम मिनिस्टर मोदी का स्टेटमेंट है जिन्होंने फाइव आई की चर्चा की, पांच आधार स्तंभ की चर्चा की, फाइव आई। फाइव आई में पहला क्या है? इंटेंट, इंटेंट यानी इरादा होना चाहिए। दूसरा है इंक्लूशन यानी समावेशी होना चाहिए। तीसरा है इन्वेस्टमेंट, निवेश होना चाहिए। चौथा है इंफ्रास्ट्रक्चर, राइट, और पांचवा है इनोवेशन, नवीनीकरण होना चाहिए। तो ये पांच आधार स्तंभ हैं आत्मनिर्भर भारत के, right. Intent, inclusion, investment, infrastructure and innovation. Clear है? देखो यहाँ पे जो डिस्कस किया गया है वो डिस्कस किया गया है सेज के बारे में। सेज के बारे में आपको थोड़ा सा जानकारी जरूर होना चाहिए। सेज क्या होता है कि स्पेशल इकोनॉमिक जोन, विशेष आर्थिक क्षेत्र। जैसे होता क्या है कि मान लो ये क्षेत्र है, मान लो एक एरिया है, पाँच किलोमीटर या दस किलोमीटर का क्षेत्र है टोटल। तो इस एरिया के तहत, इस एरिया के तहत एक स्पेशल कानून यहाँ पे सेज के क्षेत्र में लागू होता है, राइट। इस एरिया के तहत एक स्पेशल इंफ्रास्ट्रक्चर इस क्षेत्र में बनाया जाता है और इस एरिया के तहत कंपनी को, किसी कंपनी को आकर्षित करने के लिए जो भी काम करना होता है सरकार काम करती है। साथ ही साथ एक स्पेशल कानून यहाँ पे लागू होता है, जो देश के अन्य भाग में जो कानून लागू होता है वो यहाँ पे लागू नहीं होता। यहाँ पे स्पेशल कानून होता है ताकि इंडस्ट्रीज को बढ़ावा मिल सके, राइट। क्लियर है इतना? एशिया का पहला ही पहला सेज, एशिया का, आई रिपीट, एशिया का पहला सेज 1965 में कांडला में बनाया गया था। वही कांडला जो पड़ता है आपको गुजरात में, गुजरात में कांडला एयरपोर्ट भी है। तो यहाँ पे सेज बनाया गया था 1965 में, जो एशिया का पहला सेज था, स्पेशल इकोनॉमिक जोन था। उस समय में इसका नाम दिया गया था export, export processing zone. Clear है? अब देखो इशू क्या हुआ। इशू ये हुआ कि 1970 से 80 के बीच में, 1970 से 80 के बीच में चीन ने क्या किया कि अपने यहाँ सेज बनाने का फैसला किया। और चूंकि चीन में लोकतंत्र नहीं है, आई रिपीट, चीन में लोकतंत्र नहीं है, साम्यवादी सरकार है, इसलिए वहाँ कानून काफ़ी टफ कानून होता है। तो वहाँ पे चीन की सरकार ने सेज बनाया।
1970 के समय में भारत और चीन की इकॉनमी लगभग बराबर थी और सच कहूँ तो 1970 से पहले इंडिया की इकॉनमी चीन की इकॉनमी से अधिक थी और वर्तमान समय में चीन की इकॉनमी भारत की इकॉनमी की लगभग तीन गुनी हो चुकी है। चीन की इकॉनमी भारत की इकॉनमी की तीन गुनी हो चुकी है वर्तमान समय में, जो 1970 के समय में बराबर थी। तो चीन आखिर इतना ग्रो कैसे किया कि चीन ने सेज पॉलिसी लाया, स्पेशल इकोनॉमी जोन। तो वहाँ पे क्या हुआ कि कंपनी, विश्व की कंपनी आकर्षित हुई चीन की तरफ कि चलो हमें फ़ायदा दे रहा है चीन, राइट। तो विश्व में जितना भी कंपनी थी वो कंपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाना शुरू की चीन में। चीन में अपना मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाना शुरू की, राइट। तो इसको लेकर के वहाँ की चीन डेवलप किया और चीन जो है विश्व का मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया, क्योंकि सेज पॉलिसी काफ़ी सफल रही चीन में। तो चीन की सेज पॉलिसी को देख करके भारत सरकार ने भी 2005 में सेज पॉलिसी लाई, स्पेशल इकोनॉमिक जोन लाई। लेकिन देखो समस्या क्या है, चीन में क्या है कि लोकतंत्र नहीं है, साम्यवादी सरकार है। वहाँ मान लो कि अगर चीन की सरकार ने भूमि अधिग्रहण कर लिया किसी क्षेत्र को लेकर के, यहाँ पे मान लो चीन की सरकार ने भूमि अधिग्रहण कर लिया, तो ऐसी कंडीशन में चीन में कोई व्यक्ति, कोई संस्था उसका विरोध नहीं कर सकता। चीन की गवर्नमेंट का कोई व्यक्ति या कोई संस्था विरोध नहीं कर सकता। भारत में ये समस्या है, भारत में भूमि अधिग्रहण को लेकर के काफ़ी समस्या है। अगर सरकार ने भूमि अधिग्रहण किया तो निश्चित तौर पे सरकार का विरोध करने वाले बहुत सारे लोग हैं। लाल फीताशाही है भारत में, खास करके कहा जाता है कि भारत की ब्यूरोक्रेसी, नौकरशाह में लाल फीताशाही की प्रवृत्ति दृष्टिगोचर होती है। कामगारों के रहने की व्यवस्था नहीं किया गया, यानी सरकार ने मान लो सेज बनाया, सेज में ना तो स्कूल और हॉस्पिटल बनाए, ना तो कामगारों के रहने की व्यवस्था किया। अब मान लो सेज का जो क्षेत्र है, यहाँ पे जो भी कर्मचारी काम करेंगे वो तो चाहेंगे ना कि उसको रहने का अच्छा से व्यवस्था किया जाए। वो तो निश्चित तौर पे ये भी चाहेंगे कि उसके बच्चे इसी क्षेत्र के अंतर्गत जो स्कूल हो या हॉस्पिटल हो वहाँ पे जाकर के पढ़ सके या हॉस्पिटल में इलाज करवा सके, राइट। तो सरकार ने सेज बनाया, लेकिन सेज को उस लेवल पे सरकार ने ले गया है जिसके कारण यहाँ पे लोग रह सकते, यानी भारत की सेज पॉलिसी असफल रही। क्लियर है? क्लियर है? सॉरी, भारत की सेज पॉलिसी असफल रही, इसका मूलभूत कारण यही चार कारण है जो राइटर बता रहे हैं। अब देखो अब राइटर का कहना है कि कोरोना के बाद सरकार को अवसर भुनाने के लिए सबसे उपयुक्त है, सबसे सही यही है कि सरकार सेज पॉलिसी पर फिर से एक बार ध्यान दे और जो कंपनी चीन छोड़ के इंडिया आना चाहती है उस कंपनी के लिए सरकार प्रोवाइड करे, सेज प्रोवाइड सरकार करे उस कंपनी के लिए, और तभी जाकर के हम चीन को क्रॉस कर पाएंगे, तभी जाकर के वो हज़ारों कंपनी जो चीन छोड़ के इंडिया आना चाहती है उसके लिए एक अच्छा माहौल, अच्छा वातावरण हम दे पाएंगे। देखो ये इम्पोर्टेंट नहीं है, आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। देखो अब किसानों को कृषि उपज निर्यात के लिए लाइसेंस जरूरत नहीं, अच्छा न्यूज़ है। लेकिन इस न्यूज़ के बेस में हम चलते हैं। इस न्यूज़ का बेस क्या है? इस न्यूज़ का बेस है कृषि निर्यात नीति 2018। आपको याद रखना होगा, जब कोई न्यूज़ पढ़ते हो तो उसके बेस में जाकर के आपको पढ़ने की आवश्यकता होती है, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करने की आवश्यकता होती है। तो राष्ट्रीय कृषि निर्यात, कृषि निर्यात नीति, कृषि एक्सपोर्ट नीति आई थी 2018 में। उस समय में 2018 में कृषि एक्सपोर्ट होता था लगभग 30 बिलियन डॉलर का। भारत टोटल कृषि एक्सपोर्ट करता था 30 बिलियन डॉलर का। सरकार ने लक्ष्य तय किया कि 2022 तक हम 60 बिलियन, 60 बिलियन डॉलर का कृषि एक्सपोर्ट करेंगे। क्लियर है? 2018 में सरकार ने कृषि एक्सपोर्ट पॉलिसी लाई और सरकार ने लक्ष्य तय किया कि 30 बिलियन डॉलर का जो वर्तमान कृषि एक्सपोर्ट है उसको बढ़ा करके 2022 तक हमें 60 बिलियन डॉलर कृषि एक्सपोर्ट करना है। सरकार ने ऐसा लक्ष्य क्यों तय किया, 2022 को ही क्यों तय किया? क्योंकि हमने बताया था कि 2022 तक भारत सरकार ने किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य डिसाइड किया। 2022 तक सरकार ने किसानों की आय को दोगुना करने का लक्ष्य तय किया है और यही कारण है कि एक्सपोर्ट को भी सरकार बढ़ाना चाहती है, दोगुना करना चाहती है 2022 तक। क्लियर है? अब देखो, अब इस न्यूज़ पे आओ। ये न्यूज़ है कि बिहार का एक मुजफ्फरपुर जगह, मुजफ्फरपुर के लीची जिसे शाही लीची कहा जाता है, जिसे जीआई टैग मिला हुआ, किसी जगह के उत्पाद को अगर जीआई टैग मिलता है तो विश्व भर में वो प्रचलित और प्रसिद्ध हो जाता है एक तरह से। तो अब किसान, मुजफ्फरपुर के किसान डायरेक्टली अपने लीची को बेच रहे हैं ब्रिटेन में, जर्मनी जैसे देशों में डायरेक्टली अपने लीची को बेच रहे हैं। उसी के बारे में बेसिकली यह न्यूज़ है। तो एक बार आप जानकारी ले सकते हो, एक बार इसको पढ़ सकते हो, बाकी बेसिक हमने आपका क्लियर कर दिया।
देखो ये न्यूज़ है कि सात मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर में प्लग एंड प्ले की तैयारी। तो आपको नॉर्मली पता होना चाहिए कि प्लग एंड प्ले क्या होता है। इस न्यूज़ में बस इतना इंपॉर्टेंट है कि प्लग एंड प्ले क्या होता है, इसके बारे में जानकारी होना चाहिए। देखो एडिटोरियल पेज में हमने सेज पॉलिसी के बारे में डिस्कस किया, राइट। तो उसी से संबंधित है प्लग एंड प्ले। कैसे कि जैसे मान लो कि एक नया मैन्युफैक्चरिंग हब कहीं खोलना, तो सबसे पहले ज़मीन अधिग्रहण करना है। ज़मीन अधिग्रहण करने के बाद बिजली चाहिए, बिजली के बाद रोड चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए। तो ये सारे के सारे चीज़ें लगानी होगी तभी जाकर के एक कंपनी एस्टेब्लिश कर पाएगी, नया मैन्युफैक्चरिंग हब खुल पाएगा। सरकार ने क्या किया है कि सरकार कर क्या रही है कि जो कंपनी चीन छोड़ के इंडिया आना चाहती है उसके लिए जो है सड़क, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ मिल रहा है, उसके लिए जो है बिजली मिल रही है, उसके लिए जो घर चाहिए या जो भी चाहिए चीज़ चाहिए उसके लिए बना बनाया हुआ मिल रहा है। इसी को कहा गया प्लग एंड प्ले मॉडल। यानी अगर मान लो चीन छोड़ के कोई कंपनी इंडिया आना चाहती है तो उसे ना तो भूमि अधिग्रहण करना है, वो भी सरकार करके आपको दे रही है, उसे ना तो बिल्डिंग बनाना है, वो भी सरकार करके आपको दे रही है, उसे ना तो इलेक्ट्रिसिटी बनाना है, वो भी सरकार करके आपको दे रही है। तो सारी चीज़ें सरकार आपको करके दे रही है, इसे ही कहा जाता है प्लग एंड प्ले मॉडल। यानी आप आइए बस और यहाँ पे अपना उत्पादन शुरू कर दीजिए, आपको किसी अन्य चीज़ में इन्वेस्टमेंट करने की आवश्यकता नहीं है, सारी चीज़ें सरकार आपको करके देगी। बिजनेस पेज पे आ, ये पेज नॉर्मली इंपॉर्टेंट होता है, अंतर्राष्ट्रीय आईआर में ये काम देगा, लेकिन आज इस पे कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है। देखो आज इतना ही हमारे पास न्यूज़ था, लेकिन एक बस ये याद रख लेना, वनडे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि मार्स रोवर मिशन जो है नासा ला रही है। नासा के द्वारा मार्स मार्स रोवर मिशन जो है किस संस्था ला रही है, तो याद रखना मार्स रोवर मिशन जो है नासा के द्वारा लाया जा रहा है, जो मार्स पे जाएगी यानी मंगल ग्रह पे जाएगी। तो इतना बस याद रख लेना, वनडे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा है कि मार्स रोवर मिशन संबंधित है नासा से जो मंगल पे जाएगी। तो चलिए क्वेश्चन पे डिस्कस करते हैं आप। देखो क्वेश्चन जो हमारे पास था कि भारत और अमेरिका ने किस एग्रीमेंट पे साइन नहीं किया, तो कॉमकासा पे साइन किया 18 में, 2018 में साइन किया।
लेमोआ पे 16 में हमने साइन किया, 2016 में हमने साइन किया। G S O M I पे हमने साइन किया था 2002 में। लेकिन अभी तक भारत ने अमेरिका का जो महत्वपूर्ण एग्रीमेंट है जिसे कहा गया BECA, basic exchange of cooperation agreement पे साइन नहीं किया है। तो ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल आपका सही होगा कि बेका पे हमने अभी तक साइन नहीं किया है, right. Basic exchange of cooperation agreement पे भारत ने अभी तक साइन नहीं किया है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. Please do like, share and subscribe. Thank you.